चंकर के शिवलिन को बनाने के लिए मिठी कहां की होना चाहिए, किस जगहां पर बनाना चाहिए, मिठी में कैसा जल मिलाना चाहिए जब शिवलीन का निर्मान करें संकर के शिवलीन को जब बनाए तो सबसे पहले केसे बनाए उस तक का विदानशी महा पुराण में और लिंग पुराण में कहा हूँ कियारे की मिठ्टी यो क्यारा मतलब समझ यह जिस मिठ्टी पर कोई गंदगी ना करी गोई हो एसी जगहां का कोई भाग मिठ्टी का लाए गोई पिछले वर्ष के लागडाउन से लेकर अभी तक की जो कथाएं आप लोग सुने हैं उसमें शिवलिंग मत्टी का किस तरह से बनाया जाए और कैसी मत्टी हो और उसमें पानी कैसा मिलाया जाए कैसा शिवलिंग तयार करा जाए उसका विधान बढ़नन नहीं कर पाए परंथ तो आज कथान इकले हैं क्यारे की मिटी मतलब जिस मिटी पर कोई गंदगी ना करी गएओ इस जगा की मिठी को लेकर जाए और मिठी को लाने के बाद होड़ा पानी का सीचन पर अतात घर में लाए तो उससे पर-दिक को पवित्र ऑपने घर में गंगा जल रखायो यमना जल रखाओ, सर्यूजी का जल रखाओ, उससे मिट्टी का सीचन कर दो मान लो अगर ये जल नहीं भी है, तो जल के अंदर थोड़ा सा इत्र डालकर मिट्टी का सीचन अगर इत्र भी नहीं है, तो जल के अंदर थोड़ा सा दूद डालकर मिट्टी का सीचन पीपल का पत्ता ढालकर उसका सीचन कर पर मिट्टी पर घर में लाते से ही यह निकि मिट्टी अलाए हो तुमको शिवलिंग दिन डिलाए हो तो उसी दिन जल का सीचन होना चाहिए है है शिर दिन बनाई रिव को फानी कर गए छीठा लिजादा मत जाल ओकर इंडा प्रूं को ठंद्रा इन बात बना लृट बार ना इंतिन भात बना इंडब है कुछ कि जिस दिन शिवलिंग का निर्मान करो इस दिन नातहां में अगर आप शिवलिंग बना रहे हैं तो ब्रह्म महुरत में मिट्टी को गला हुआ किस पानी से गलाना उसका भी प्रमानक उसका भी संसरी अंतर किस जल्ट से गलाया है कि यह अगर आपको आज शिवलिंग का निर्मान करना है साम को अपने पानी का मत का हो हंडा होता है रसोई घर में जहां पानी भरतर रखते हो उसके नजदीक में एक कलश जिसमें अलग से ताजा जल भरा जाए और उस पर प्लेट धकी हो और उस पर एक चावल का दाना रखा हो उस जल को लेकर आओ थोड़ी दिर रखा रहे आदा गंटा दो गंटा तीन गंटा वहां एक तुम पूरे घर को सब और या तुम साफ रखो ना रखो और रसोई घर हो इस देगे आधे जब जूला बंद होता था तो इसको गीला करकर वोबर को जा पानी में उसको गीला करकर कपड़े को गीला करकर बूरे चोके को रसोई घर को पोंचा जाता है लिग अहां lota को तो एक तो इसको पोता लगातें तो लोगोश्की आप इसका निर्वान के महिने में आप शिवलिंग बनाते हैं थो हाइँ पुरह से घ्लिंग कुरान से हैं सुंगाया और अविसालिया अधर 110 जबना उस मिथी मैं ₩ दीन बाद बनाओ चार दीन दीन बाद बना नहीं दीन दानों चिवल ऑन बनाओ उस मिथी को जो पण आपने रस्वई घर में रखा है चावल का दाना रखकर प्लेट के उपर अर्थाथ उस कलश का जल उस मिट्टी में थोड़ा सा डाली है क्यों डाला जाता है उसका भी भाव बर्णन किया है अग अविश्च्य पुराण इसकंद पुराण अग्नी पुराण इन तीनों से लिया गया बर्णन किया गया जब उस कलश का जल हम डालते हैं तो उस कलश में पित्रों का भाव आजाता है अनपूना का भाव आजाता है घ तो मिट्टी में मिलाटे हैं तो पवित्र हो जाती है सोयम के लाश अधिपती को सिकार करने के लायक हो जाती है निर्मित करने के लायक हो ताहिए इस भी सबसे पहले शिब से मिलने से पहले पात्र ने पहलर को जेलने के लिए कि अधर नहीं है आट जिसके जहला जाए स्वयम गंगा शिवकी जटा में और आप संकर के श्वलिन का अंधरमान कर रहे हो तो यह आप देश्वर सहीता के अंतरगत पड़े कि ब्रह्मा रोविष्णु ब्रह्मा ऊपर जा रहा है बग्वान विष्णु नीचे जा रहे है तो पता नहीं कर पर कि यहां चरण का परो जिसका को जाने है कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ और इस बेल पत्र की जो तंडी है वो उत्तर दिशा में रखना है जब आप शिवलिंग का अंधरमान का कि इसके उपर जो गलाई के मिट्टी है वो डाल बीजा और डालने के बाद सबसे पहले शिवलिंग का सुरु अ सबसे नीचे की जलादारी रहा है जब रखना है शिवलिंग का सुरु बनाने के बाद उसी शिवलिंग के खास्त और मिट्टी डाल दिजिए फिर छलादानी का निर्मी थो गई छंकर जी का संकून करिवान शिभुलिंग में रता है आपको पयलेरी करदेँ बहुत अधिपटी भ Woo Teshwar बहुत एुड गवान श्रिचिव का संकूर्ण करिवान शिभुलिंग में पहलेरी करना ने कहा आच फिर आपको बंडन कर देदेँ में में जैसे यह जला धारी है टोल यह चरंड है यह को टाद करका में यह को राइट भाग में श्री गनेश जी का स्थान लेट भाग में श्रीकार्थी के जी का स्थान बीच में जो एक मोटी सी लाइन होती है जलाधारी में वो पारवती जी के सुंदर उत्री अशुक सुंदरी का स्थान शंकर जी के उपर टिकोनी रखी रेती है उसके उपर से जल ब बगवान की पांच पुत्रिया जया विश्हरा सामरी बारी दोतली और देव यह संकर जी की पांच बेटियां भी है संकर भी है और पार्वती अर्थाथ शिवजी के परिवार में आपको गणेशी की पूजन अलग करने जाने की जरुवत नहीं पड़ेगी संकर के परिवार में पार्वती जी की पूजन अलग करने की जरुवत नहीं पड़ेगी कार्थी के की पूजन अलग जाकर करने की जरुवत नहीं है संकर का परिवार संकर के शिवलिंग के साथ में उस जलाधारी में संपोर्ण परिवार संकर का विराज मारे संपोर्ण बारे मारा पिर बोई बात आई ध्यान दीजिएगा जिस व्यक्ति को नींद ना आवे रातरी को सोते समय टेबलेट खाने की जरुवत नहीं संकर भगवान की पाच पुत्रियों का नाम लीजिए जया आत में जल लो पलंग पर बेठो जल हात में लिया जया आचमंतर विशहर आचमंतर चामलीबारी आचमंतर दवतली आचमंतर और देव यह संकर की जो पाच पुत्रियां है यह एसी पुत्रियां है जो निंद्रा देवी को लेकर आती है और हमें इश्राम का आनंद सुख प्रदान करते हैं यदि विवाह करहें और हमें से लगन देख रहें हो शादी नहीं हो रहे हैं बहुत समय से परिशान कि विवाह को गया हैं रिटाएटर कर दो टेंचन हो टंख थावी सालась साल साल का लड़का मेंुछ णहीं और कोच मत करो तरो यह entsprechend में कना यह तो उसका नाम् गोतर बोलो, उसी हल्दी में उसके हाथ बीले करवा दो और पीपल के पेड़ पर उस हाथ के पात चाप等 बहुते हो, तीन मन्य में विवापकर रख्रा हो जाती na अशुक सुंदृरी के, उस हल्दी का इतना परवादी 3 महा क्रण दो कि इतना इतना प्रमाने मार्मान शिवलिंग के अरय दना पर कुछ साथ रहे हैं कि निर्मित करा शिवलिंग को एक बार सब जितने भी टीवी पर वेठे हैं सम्मों कमें कठा सुन रहे हैं पर सुन रहे हैं एक वर साथ में समझें वापिस निर्मान को शिवलिंग के निर्मान को मिट्टी लाए उस अच्छ जगा की जल का जीटा दिया रखा जब शिवलिंग बनाया तो एक तलश पानी पहले से दो गंटा आदा गंटा पंदा मिट वीस मिट पहले उसको रग दिया जलाधारी का निर्मान और शिवलिंग का अगर निर्मान करा है तो आपको वो पार्थिव शिवलिंग को रात्री होने से पहले विसर्जन होना ज़रूरी है हाँ अगर कोई शिवरात्री का दिन है तो फिर आप पूरी रात रख सकते हो हर्ताली का तीज का दिन है पूरी रात रख सकते हो बड़ी तीज है छोटी तीज है आप शिवलिंग बनाये हो तो आप पूरी रात रख सकते हो विशेश कोई उस सब है स्रामन का महिना है पूर विसर्जन करते समय जब आप विसर्जन करें पानी में अपने पास्तर को शिवलिंग को जब छोड़ें उस समय पर ज्यांग दीजिएगा कि शिवलिंग की जो जल की धार जिसका उत्तर की और जो जल की धार होती है विसर्जन करते समय वो जल की धार अरधात वो उत्तर का भाग हमारी और होना चाहिए और धाली इस तरह से पकड़ें कि वो भाग हमको जब दाले तो वो भाग हमको दिखे थोड़ा संदा जागा पानी में डालते समय और जब वो थोड़ा भाग दिखा रहे और जिसलिए शिव नाया है वो कामना को पानी में देखते देखते बोल दीजिए वो कामना पून हो जाती है इसको करते हैं पार्थिव शुवलिंक का निर्मान और उसकी अराधि अराधिन लिए आई प्रोट जो अढ़ कर दो कर दो. चंकर के शिविलिंग को बनाने के लिए मिठ्टी कहा की होना चाहिए किस जगहा पर बनाना चाहिए मिठ्टी में केसा जल मिलाना चाहिए जब शिविलिंग का निर्माण करें चंकर के शिविलिंग को जब बनाए तो सबसे पहले केसे बनाए उस तक का विधान श्यो महा पुरान में और लिंग कुरान में अरा न कहा क्यारे की मिट्टी ब hum जिस मिट्टी पर कोई गंदगी न करें दो हो एसी जगहा का कोई भाग कोई मिट्टी का लाएं जहाँ कोई गंदगी ही है पिछले वर्ष के लागडाउन से लेकर अभी तक की जो कथाएं आप लोग सुने हैं उसमें शिवलिंग मट्टी का किस तरह से बनाया जाए और कैसी मट्टी हो और उसमें पानी कैसा मिलाया जाए कैसा शिवलिंग तयार करा जाए उसका विधान बढणन नहीं कर पाए परंथू आज कथा निकलिए तो उसको सुने कियारे की मिट्टी मतलब जिस मिट्टी पर कोई गंदगी ना करी गयो एसी जगा की मिट्टी को लेकर जाए और मिट्टी को लाने के बाद खोड़ा पानी क सिचन कर पास जो कर आता घर में लाए तो उससे पहले मिट्टी को पवित्र कर अपने घर में गंगा जल रखा हो यमना आजागा ओए उससे मिट्टी का सिचन कर देढ़ी मानलो अगर यह जल नही भी है ल victim के अंदर थोड़ा सा इत्र डालत कर मिट्टी के सीचन करूआ करें ने बेलपत्र भी नहीं है तो उसी जल छाड लिलाइं तो उसी दिन जल के הז Richardson अ तो फिर बले कुछ पंदरा दिन बाद बनाओ आट दिन बाद बनाओ दस दिन बाद बनाओ तीन दिन बाद बनाओ और उस समय पर मिट्टी का सीचन उसमय हो जाए पर जिस दिन शिवलिंग का निरमान करो उस दिन राताहा में अगर आप शिवलिंग बना रहे हैं तो ब्रह्म मोहरत में मिट्टी को गलाओ किस पानी से गलाना है उसका भी प्रमानक उसका भी शास्त्रवन अंतर है किस जल से गलाया आजा है तो यह महापुरान की कथा करती है पर वो पानी वह रखा होना चाहिए रसोई घर में अनपूर्णा का निवास होता है परिंडे के पास पित्रों का निवास होता है अनपूर्णा पित्र सब रसोई घर के भीतर धिराजमान होते हैं शास्त्र करता है 33 कवटी देवता एक समय के लिए एक छण के लिए हमारे रसोई घर में प्रवेश करते हैं इससे लिए रसोई घर को तुम पूरे घर को सफ रखो ना रखो पर रसोई घर एक्टम क्लीन होना चाहिए सापोना चाहिए अच्छोंना चीकज़ा आज के जुमानमे में तो जर्थ घर होते थे जब नद भंद होता था तो उसको जीदा कर गोवर को विहां को पानी में Java कर तक पड़े को पूरे चोके को रसोई घर को करता जाता है वालो कि उसको कि JE singing के दुधिधये मสहुर्ण के महीने में अगर आप शुवलिग बनाते हैं सुनमार को शुवलिग बनाते हैं तो क्या करना है मिट्टी को लाना है जलका चीटा जरूर देना घर में लेकर आए और जलका चीटा होना जरूर दो दिन तक तीन दिन तक मिट्टी रखी हुई है और उसके बाद अगर आपने पानी का चीटा नहीं दिया है और आपने डारेक्ट मिट्टी को गला दिया और उसके बद बनाए तब उस मिठी को जो कलश आपने रस्वई घर में रखा है चावल का दाना रखकर प्लेट के उपर अर्थात उस कलश का जल उस मिठी में थोड़ा सा डाली है क्यों डाला जाता है उसका भी भाव वर्णन किया है अग अविश्ट्री पुराण इसकंद पुराण अग्मी पु पूरे चोविस घंटे के अंदर एक छण के लिए रसोई घर में थेतिस कोटी देवता आते हैं तो वो दिवता का सारा भाव उस कलश के अंदर आ जाता है और वो जल जो हम उस मिठी में मिलाते हैं तो तो मिठी पवित्र हो जाती है स्वयम केलाश अधिपती को शिकार करने के लायगोजादी निरमित करने के लायगोजा की। कि हुद सेच है दूर्श पसे पहले शिव्लिंग बनाने से पहले पात्र को पात्र जो होता है उसके नीचे बेलपत्र नहीं है पात्र जिसके जेल आजा स्वयम गंगा शिवकी जटा में और आप शंकर के शिवलीन का अंधरमान कर रहे हो इसके साध्यन में आजा स्वयम इदेश्वर आप देश्वर सहीता के अंचरगत पने कि ब्रह्मा रो भिष्णू ब्रह्मा ऊपर जा रहा है बग्वान विश्णू नीचे जा रहे तो पता निकर पर कि यहां चरन का पर उल्ष शिश्टा इसको जाने हो कि अधिक बेल पत्र भी शीदा भाद है और इस बेल पत्र की जो टंडी है वो उत्तर दिशा में रखना है थाली के उत्तर जब आप शिवलिंग का अंदर वाद आप इसके उपर जो गलाई में मिटती है को डाला के बाद सबसे पहले है आरक ड्युम्है सबसे की जलाधारी यति है मार का और मीटत है ए इ सबसे है जलाधारी है जलाधारी निर्मित हो गई, शंकर जी का संखून परिवार शिवलिंग में रहता है, आपको पहले लिए करना है, आज खिर आपको वर्णन कर देते हैं, जैसे ये जलाधारी है तोल, ये चरण है, ये शिवलिंग है, ये जो गोल भाग है, जहां पर भगवान शंकर का शिवलिंग रखा है, ये पारवती जी का हस्त कम है, जहां से पानी नीचे गिर रहा है, इसके राइट भाग में श्री गणेजी का स्थान, लेट भाग में श्री कार्ती के जी का स्थान, बी उसके उपर से जया नीचे घरता है यह आप आप कलस से जल चड़ाते हो या आप 等शचीन से जल चड़ाते हो तो यह जो पानी घरता है अजाल पाता शामरी बारी दोतली और देव हैं और जी पूजान अलग करने की जरूवत नहीं पड़ेगी कर दो फूरा परिवारे मारा फिर वहीं बात भी ध्यान दीजेगा जिस व्यक्ति को नीद नावे रात्री को सोते समय टेबलेट खाने की जरूरत नहीं संकर भगवान की पाच कुत्रियों का नाम लीजिए जया आत में जल लो पलंगर बेठो जलहात में लिया जया आचमंतनु विशहरा आचमंतनु चामलिबारी आचमंतनु दवतली आचमंतनु और देव आचमंतनु ये संकर की जो पांच पुत्रियां है ये ऐसी पुत्रियां है जो निंद्रा देवी को लेकर आती है और हमें इश्राम का आनंद सुप्रदान करते ह करते हिए कि यदि विवाह नहीं हो रहे है बहुत शमएसे लगन देख रहा हों साधी नहीं और बहुत समय से परीशान हो गए कि विवाहिं नहीं और रहा है थाई कि एठावी साल, तीस साल का लड़का हो गया, दुगा नहीं हो रहा, कुछ मत करो, अश्टमी तिथी आए, तो असुक सुंदरी वाली जो जगा है, वहाँ पर हल्दी की साथ बिंदिया लगा दो, लड़का लड़की का हाथ उस बिंदी पर रगवा दो, उसका नाम कोत्र बो तीन महा के अंतरवर्दी, इतना इतना प्रमाणे मारत, प्रमाण शिर्व के अरदना को कुछ साथ रहे हैं, बहुत, निर्मित अरा शिर्वी, एक बार सब जितने भी टीवी पर बेठे हैं, सम्मूक में कठा सुन रहे हैं, एक बार साथ में समझें, वापिस निर्माण को, शिवलिंग के निर्माण, मिक्ती लाए, सच जगा की, जल का छीटा दिया, रखा, जब शिवीन बनाया, तो एक तलश पानी पहले से दो गंटा, आदा, गंटा, पंदा मिट, वीस मिट पहले उसको रग दिया, उसी पानी स उसको गिला करा, गिला करने के बद उसका निर्माण सबसे पहले बेल पत्री, बेल पत्री के उपर मिट्टी, मिट्टी के उपर रखाए, शिवलिंग का निर्माण, फिर जला धारी का निर्माण, और शिवलिंग का निर्माण, पून होने के बाद में, फिर बाबा का सुन कि समय कि का दिन है हर ताली का ठीज का दिन है पूरी रात रख सकते हैं हैंि ई तों है जब आप दिसर्जन करें पानी में आपने पात्र को जब छोड़े उस समय पर ज्यान दीजिए गाइड कि शिवलिंग की जल कि इसका उतर की जलकी धार कि थी कि शुट अर्द रिटा का फाग हमारी और होना चाहिए और चाहिए यह बाद कि वह हमको जब कले महां तो फॉड़ा सम्द जागा पानी में ढ़नते समय और जब वो थोड़ा भाद दिखा रहे और जिसलिए आपने शिवलिंग बनाया है वो कामना उस भाग को पानी में देखते देखते बोल दीजिए वो कामना पून हो जाती है इसको करते हैं पार्थिव शिवलिंग का निर्मान करना और उसकी अराध्र कि अजय करते हैं बना भी लेते हैं पूजन भी करते हो परकेते हैं हमारा कामने को हूं कर दो चाहिए है कर दो कर दो कर दो झाल झाल झाल